बी ए थर्ड एर की हिंदि साहित्य के क्लास में आपका स्वागत है आज हम जैसंकर प्रशाद का नया चेप्टर सुरू करने जा रहे हैं जैसंकर प्रशाद का परिच देख लेते हैं आपने स्कूल में जैसंकर प्रशाद की कहानिया पड़ी होगी नाटक पड़े होंगे निबंद पड़े होंगे उपनियाज पड़े होंगे या कविता ही पड़ी होगी एक टर्म चलता है हर्फन मूला ये हर्फन मोला थे, ऐसा आप कह सकते हो, क्योंकि साहित्ते की सारी विदाएं कहानी भी लिखते थे, बहुत अच्छी अच्छी कहानिया लिखी, गुंडा लिखी, इंदरजाल लिखी, मध्वा लिखी, जिन पर फ्रिमे बनी हैं, नाटक भी लिखे, दुरू सामने, जनमे जेका, नागिया, चंदरगुप्त, इसकंदगुप्त, कल्यानी जैसे नाटक लिखे, उपन्यास लिखे, कंकाल, तितली, इरावटी, और कविताएं लिखी, सबसे अच्छी तो कामाईनी, लहर, कामाईनी, लहर, आसू, जबरदस्त कविताएं की, तो लगवक्स अभी विधाओं में लिखा और बहुत अच्छा लिखा और निबंद भी लिखे, उन्हें सो, ठारा सो, नब्बे में जन्म हुआ, मृत्यू जल्दी होगी, उन्हें सो सैंतिस, लगवक्स इतालिस साल जीये, लेकिन सैंतालिस साल की कम उम्र में ही इन्होंने कितना कुछ लिख दिया, जैसंगर प्रसाद का जन्म वारानसी के एक संब्रांथ परिवार में हुआ था, वारानसी, कासी, जहां से हमारे प्रदान मंत्री जी आज इलेक्शन लड़ते हैं, मोदी जी, वही वारानसी, वही कासी, वही बनारस, तीनो एकी नाम है, सुंगनी साहू के नाम से प्रसिद बाबु देवी प्रसाद इनके पिता थे, इनके मृत्यू प्रसाद के बालेकाल में हो गई थी, देखो जो जितना ज़्यादा दुख भोगता है, अगर वो मेनत और संगर्ष करे, अपनी प्रसितियों को संबाले तो वो उतना ही महान होता है, जै जिस समय पिता की मृत्यू हुई थी, क्विंस कोलेज में पढ़ते थे, फैसे वाले थे, गरीव नहीं थे, लेकिन पिता का साया सर से उठिया, बड़े भाई स्री शंबूरतन जी पर घर का सारा भारा आपड़ा, और अंत में प्रसाद जी को भी पढ़ाई छोड़ कर शुचा भान पर बैठना पड़ा, दुकान भी काई की थी? कपड़े लघ्ते की गयने की नहीं, तंबा को वेचने की, सुंगणी बोलते हैं तंबान की दुकान प्रशाद जी को पढ़ाय चोड़कर भाई के साथ दुकान पर बैटना पड़ा इसकूल की पढ़ाय चोड़ने के बाद भी प्रशाद अध्यान में लगे रहे घर पर ही रहकर उन्होंने आज की पीड़ी तो कोलेज में आके अच्छे ची स्कूलों में आके भी नहीं पढ़ती काम चोरी करती है यहां आजाते बच्चे कोलेज में और गार्डनों में बठे रहते हैं क्लास में नहीं आएंगे अंदर कुछ बच्चे तो बिल्कुली पढ नहीं चाहते लेकिन प्रसाद से सीखो पड़ाय छूट गई पिता जी मर गए दुकान पे काम करना पड़ा गर पर रहकर यह अंग्रे जी संस्कृत हिंदी उर्दू और फार्सी का अध्यन किया कितनी भाशाओं का अध्यन किया इन्होंने देखो घर पे रहके प्रशाद जी कि बहु मुकी प्रतिवा के धनी थे उनकी लेखनी में कविता बताई मैंने भी नाटक उपन्यास कहानी निभंध सभी को सम्रद किया नाटक भी लिखते थे कहानी भी लिखते थे कविता भी लिखते थे सभी लिखते थे सभी लिखते थे सभी विद्धाओं में इंदू औ प्रसाद जी ने प्रारंबिक कविताएं ब्रजभासा में लिखी, क्योंकि उस जमाने में ब्रजभासा का बहुत क्रेश था, तो इन्होंने ब्रजभासा में लिखी, चित्राधार में उनकी लिखी वी ब्रजभासाओं की कविताएं हैं, उसके बाद वे खड़ी बोली में खड़ी बोली अभी जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं जो आप पढ़ रहा हूं जो आप पढ़ रहे हो यह खड़ी बोली है जिससे हमारी वर्तमान हिंदी का विकास हुआ। है हमारे सलेबस में कामाईनी का तीसरा अध्याई लगाया है जिसका नाम है सरधा यही पढ़ेंगे हम सरधा कामाईनी का तीसरा पाठ पढ़ेंगे हमारे सलेबस में केवल कामाईनी का तीसरा पाठ है जब आप हिंदी से मास्टर करोगे एमे करोगे तब पूरी किताब का अग्ष निकता है और च्शायवाद की सभी उसने मिलती है देखो प्रसाद को च्शायवाद का कभी कहते हैं च्शायवाद का अधार इस्तंप चार कभी माने जाते हैं प्रसाद सुमिता अनन्द पंथ सुरे काम्तिर पाठे निराला और चोथा महादेवी वर्मा ये चारो के चारो कभी छायावाद के आधार है तो एक आज पढ़ रहे हैं परसाद और इनकी सबसे बेश्ट कभी ता कुनसी कामाई नहीं ये हम पढ़ रहे हैं उनके कावे में नए विशे हैं विशे की नवीनता है भाव जगत का सुक्षुन कितरन है नवीन कल्पना है मानवे प्रकरतिक सुंदर्य है रहस्यात्मक्ता, लाक्षनिक्ता है ये सबी छायावाद की पसेस्ता है जैसे लक्षनिक तार, रहसे आत्मक्ता, प्रकरति सुंदर्य, मानवे चेतना, मानवे सम्वेदना, कल्पना, भारति इतियास, दर्सन और संस्कृति से प्रशाद का गहरा नुराग था अपने समान धर्मा रोमांटिक कवियों में प्रशाद सबसे अधिक विचार सील और अं रोमांस कर रही है या रोमांस कर रहा है तो यह रोमांटिक मूड यह रोमांस इसका मतलब प्रेम प्राधारित तो इनकी घिंती रोमांटिक अव्यों में होती है अंतरमुखी भी थे अंतरमुखी होते हैं कुछ अंतरमुखी होते हैं कुछ अपने आप में मस रहते हैं कम लोगों से मिलना जुनना बसंद करते हैं कुछ लोग बहार बहुत पटलाइं करते हैं तो जो बहार बहुत पटलाइं करता है बात करता है सबसे उसको बहिर मुखी बोलते हैं और जो इतियास और संस्कृति की जो उनकी समझ है, जो उनकी चिंतन है, जो उनकी विचार है, वो बहुत प्रोड समझदार गहरे हैं, संस्कृति का ध्यान की छाप उनकी रचनाओं में भरी है, उबरी है, जो उन्होंने संस्कृति का इतियास का ध्यान किया, वो उनकी कविताओं मे दिखता है और भारते संस्कृति के उज्वल पक्ष यानि अच्छी चीज और इतियास के गौरव पन्नों को अपनी कलपना के रंग में रंग करूनों ने राष्ट्रे चेतना की अभिवक्ती की है मजबूती भी थी उस ताइम पे हम अंगरेजों के गुलाम थे तो हमारी रा द्वनी शेर शिंग का आत्म समर्पन और महराना का महत्त वर राष्ट प्रेम से ओत्परोत का विताए हैं उनकि दार्शनिक चेतना का सरवत्त अधरन का माईनी है जिसमें उन्होंने समरस्ता का दर्शन स्विकारा है समरस्ता याने कोई दुख नहीं हो जीवने सब सम हो ज आनंद को प्राप्त करें यह कामाईनी का मूल विश्यवस्तु है परतिपाद्य है इनकी कामाईनी में एक लाइन आती है ज्यान दूर कुछ क्रिया भिन है इच्छा क्यों पूरी हो मन की एक दूसरे से न मिल सके यह विडम बना है जीवन की ज्यान दूर कुछ क्रिया भिन है ग्यान नहीं है क्या करना है क्या भिन है क्या नहीं कार्य कुछ और करते हैं ग्यान है नहीं इच्छा क्यो पूरी हो मन की तो क्या को इच्छा पूरी हो सकती है क्या मन की नहीं जब ग्यान नहीं है काम ऐसा कर रहे हैं जो लक्षे तक नहीं पहुँचा सकता ग्यान दूर ग्यान लिया ही नहीं, कार्य कुछ और कर रहे हैं, इच्छा पूरी क्यों हो मन की, कार्य करना चाहिए, पढ़ने का, काम कर रहे हैं, मुबाइल में, टाइम पास करने का, जेटिंग करने का, तो कहां से इच्छा पूरी हो गी मन की, तो इच्छा क्यों पूरी हो मन की, एक तीसरा चप्टर पढ़ेंगे, चप्टर का नाम है शुर्दा, आज की क्लास यहीं तक धन्यवाद